दामोदरगढ़ नाम का एक छोटा सा गांव था। कीर्ति और बालू नाम के दो गरीब बच्चे वहां रहा करते थे। तोता, कोयल, पक्षियां झुंड में आकर उगी हुई फसल को खराब न कर दिए, इसलिए खेत के किनारे पर खड़े होकर डिब्बे को ठोक कर उन्हें भगाया करते। इस काम के बदले किसानों से मिले पैसों से वे दोनों अपने घर के लिए दाल, चावल, आटा खरीद कर लाया करते। उन्हीं से अपना जीवन बसर कर रहे थे। हर रोज की तरह कीर्ति उस दिन भी डिब्बा लिए खेत के किनारे खड़ी थी। डिब्बे को जोर जोर से मार रही थी। खेती के बीचों बीच बने पंडाल पर खड़ा होकर बालू भी डब्बा ठोक रहा था। उनके इस तरह डिब्बा ठोकने पर आसपास के खेतों में से पक्षियां उड़कर चली जा रही थी। इस तरह शाम तक खेतियों में काम कर दोनों भाई बहन हाथ में टॉर्च लिए अंधेरे में चलते हुए अपने घर की ओर जा रहे थे। उस छोटे से गांव के बीचों बीच बने मंदिर के बाहर शिवलिंग पर अपना सर रखकर रोए जा रही थी एक सुनहरी गाय। उसके अश्रु शिवलिंग पर गिर रहे थे। उस गाय के पूरे शरीर पर जगह जगह पर घाव लगे हुए थे। मुझे क्षमा कीजिए ईश्वर, मैं उस तुलसी बाई के पास नहीं रह पा रही। जितना चरने के लिए वो घास देती है या पीने के लिए पानी देती है, उससे कई ज्यादा तो वो मुझे प्रताड़ती है, उससे कई ज्यादा वो मुझे मारती है और मुझे कितना भला बुरा कहती है। मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकती। दूसरी ओर कीर्ति और बालू टॉर्च लाइट में एक दूसरे से बात करते हुए घर की ओर जा रहे थे। यूं चलते हुए वे नदी के पास पहुंचे। शिवलिंग पर अपना सर रख रोए जा रही गाय ने कहा, आपसे मिला प्रसाद मानकर अपनी खुद की संतान की तरह पालूंगी कहकर ले जाने वाली तुलसी अपनी सास की की हुई सारी प्रताड़नाएं, उसकी गालियां, उसके मार को याद कर वो मुझ में अपनी सास को देखती है जो चल बसी है। टॉर्च की रोशनी में कीर्ति और बालू नदी के किनारे से बात करते हुए आ रहे थे। शिवलिंग के पास अपना दुखड़ा गाती हुई गाय, तुलसी मुझे ये सोचकर मारती है जैसे वो अपनी सास को प्रताड़ित कर रही हो। मुझे ये सोचकर सताती है जैसे सास को सता रही हो। ऐसे गाली देती है जैसे उसे दे रही हो। यूं अपना दर्द कहती हुई गाय बहुत रोए जा रही थी। मुझे क्षमा कर दीजिए शिवलिंग, मैं अपनी जिंदगी उस तुलसी के पास नहीं बिता सकती। मैं आपके शरण में आ जाना चाहती हूँ, मुझे कृपा कर अपने पास ले लीजिए, मेरी बात मत टालो महादेव। यूं प्रार्थना कर अपना सर शिवलिंग से उठाकर जमीन पर रख विनती करती है। वहां से उठकर चलती हुई एक बहुत पुराने बड़े से कुएं के पास चली जाती है। उस कुएं में खुदकर जान देना चाहती थी वो गाय। कुएं के पास खड़ी होकर गाय दुखी हो रही थी। गाय के पेट में रहा बछड़ा उससे कह रहा था, माँ, मैं हूँ तुम्हारा अपना बेटा।
तुम्हारे पेट में सांसें लेते हुए जन्म ले रहा आपका ही अंश हूँ। माँ, मेरे धरती पर कदम रखने से पहले ही आप मुझे मार दोगी। क्यों माँ, क्या आप मुझे प्यार नहीं करती माँ? वो माँ बनने वाली है, ये बात जानकर उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। पहली ही बार उसे ऐसा लगा जैसे गाय के भी पंख होते तो कितना अच्छा होता। वो ये सोचकर हर्षित हो उठी थी कि अगर पंख होते तो वो भी उड़ उड़कर खुशियाँ मनाती। फिर गाय वहाँ से निकलकर आगे चल पड़ी, पर अनजाने ही वो एक खड्डे में गिर पड़ी। बचाओ, कोई मुझे बचाओ, क्या कोई है? कृपा कर कोई मुझे बचाओ, मैं खड्डे में गिर पड़ी हूँ। यूं गाय ने आवाज दी। टॉर्च लाइट के सहारे चल रहे कीर्ति और बालू को जैसे ही ये आवाज सुनाई दी, उन्हें लगा कोई मुसीबत में है। उनकी मदद करने की सोच वो आगे बढ़े। उन्होंने देखा कि एक खड्डे में सुनहरी गाय पड़ी हुई है और वो मदद मांग रही है। एक गाय को इस तरह आवाज लगाते सुन कीर्ति और बालू चौंक गए। उसकी मदद के लिए आए कीर्ति और बालू की तरफ सुनहरे गाय ने देखा। बच्चों, कृपा कर मेरी मदद करो, मैं कोई साधारण गाय नहीं हूँ, सुनहरी गर्भवती गाय हूँ। मेरे पेट में मेरा अंश पल रहा है, दया करो, मुझे बचा लो। ठीक है गौ माता, हम आपकी मदद करते हैं, आप चिंता मत कीजिए। ऐसा कहकर चारों ओर देख रहे कीर्ति और बालू को एक जगह मिट्टी का ढेर और बेलचा दिखाई देता है। वे पास जाकर देखते हैं तो उन्हें बेलचे के साथ एक टोकरी भी दिखाई दी। वे दोनों बेलचे के सहारे टोकरी में मिट्टी भरकर उस खड्डे में भरने ले जाते हैं। बहुत देर तक उन दोनों ने मिलकर उस खड्डे में मिट्टी भरा, जिस पर चलकर सुनहरी गाय ऊपर आ गई। तुम कहाँ रहती हो? कहाँ से आई हो? हम तुम्हें वहाँ छोड़ देंगे। ये सवाल सुनते ही गाय के आंखों से आंसू निकल पड़े। गाय को रोता हुआ देखकर कीर्ति और बालू ने उसे सहलाने की कोशिश की। गाय ने अपना दुखड़ा कीर्ति और बालू को सुनाया। कीर्ति और बालू उस गाय को लेकर अपने घर चले गए। उन दोनों को और उनके घर को देखकर सुनहरी गर्भवती गाय ने कहा, तुम दोनों ने मेरी जान बचाई है, मैं अब इसका ऋण चुकाना चाहती हूँ। मैं एक जादुई गर्भवती सुनहरी गाय हूँ। बताओ तुम दोनों को क्या चाहिए, मैं वो तुम्हें दूंगी। कीर्ति और बालू को क्या पूछे समझ नहीं आया। वे दोनों असमंजस में पड़ गए। उन्होंने कहा कि उन्हें कुछ नहीं चाहिए, पर सुनहरी गर्भवती गाय ने यह नहीं माना। तुम दोनों भले ही कुछ न पूछो, पर मैं तुम्हें दूंगी। तुम्हें उनमें से जो भी चाहिए हो वो ले लेना। उससे अपना कोई व्यापार शुरू करो और खुशी से रहो। ऐसा कहकर सुनहरी गाय ने कुछ पैसे, सोने का दूध और सोने का गोबर उन्हें अपने मुंह से निकाल कर दिया। कीर्ति और बालू को ये अविश्वसनीय लगा। उन दोनों को समझ नहीं आया कि उनमें से वो क्या ले। तुम ये पैसे लोगे तो भी चलेगा, सुन, इस सोने के दूध को बेचकर पैसे कमाओगे तो भी चलेगा, या सोने का गोबर बेचोगे तब भी चलेगा।
हे सुनहरी गाय, भले ही हम गरीब हैं, पर हमने कोई आशा रखकर आपकी मदद नहीं की थी। पर अगर आप ऋण चुकाना चाहती हो तो पैसे देकर सोने का दूध और गोबर अपने पास रख लो। ऐसे कीर्ति और बालू ने कहा और सुनहरी गर्भवती गाय से उन्होंने पैसे ले लिए। उस दिन से कीर्ति और बालू उस गाय की अपने ही घर में देखभाल करने लगे, उसे चारा देने लगे और खुद भी खुशी से रहने लगे। श्रृंगारपुर नाम के गांव में कीर्ति और बालू नाम के गरीब बच्चे रहा करते थे। उन दोनों के जन्मदाता के ना होते हुए भी उन्हें पाल पोसकर इतना बड़ा करने वाले उनके रामनाथ दादाजी के साथ रहकर वे दोनों बहुत खुश होते थे। पर उनकी ये खुशी भगवान से ज्यादा दिनों तक देखी नहीं गई। बीमारी के चलते रामनाथ दादाजी शय्याग्रस्त हो गए। कीर्ति और बालू पर जैसे तकलीफों का तूफान सा गिर पड़ा था। दोनों बहुत असहाय थे। उस पर वो थे सर्दियों के दिन। उनके गरीबी के कारण उन लोगों के पास पहनने के ढंग के कपड़े भी नहीं थे और जो थे वो जगह जगह से फटे हुए थे। कुछ नहीं से कुछ बेहतर मानकर कीर्ति और बालू उन्हीं कपड़ों में अपनी सर्दियां गुजार रहे थे। एक दिन अतिशय ठंड के कारण सर्दी को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे रामनाथ दादाजी। उन पर ओढ़ने के लिए और रजाई उनके पास नहीं थी। तब दादाजी ने कहा, मैं ठंड को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे जल्दी से कोई रजाई ओढ़ दो, वरना इस ठंड को बर्दाश्त न कर लगता है मेरी जान चली जाएगी। पर दादाजी, आप पर ओढ़े हुए इस फटे रजाई के अलावा और कुछ नहीं। ऐसे कीर्ति ने कहा। किसी से पूछ कर ही लेकर आओ कीर्ति, वरना ठंड में मैं चल बसूंगा। ऐसे मत कहो दादाजी। सुन बालू, तो जल्दी से जाकर कुछ लकड़ियां जला, मैं जाकर किसी से पुरानी कोई रजाई हो तो लेकर आती हूँ। सवेरा होने में अभी समय है ना, इस समय अगर हम दरवाजा ठोकेंगे कहीं गुस्से से हमें मारे ना। मारेंगे तो मारे सही, पर इस समय हमारे लिए ज्यादा जरूरी दादाजी है, उनका बचना ज्यादा जरूरी है। ठीक है दीदी, तुम जाकर रजाई लेकर आओ और मैं लकड़ियां इकट्ठे कर उन्हें जलाता हूँ। ऐसा सोचकर कीर्ति और बालू घर से बाहर निकले। अभी सवेरा होने में समय था, पर दूर कहीं से मुर्गे के बांग की आवाज सुनाई दे रही थी। पर अपने दादाजी के लिए उन्हें ये करना ही था। अपने घर से निकलकर कीर्ति ठंड में पड़ोस वाले घर के लिए निकली। बालू ठंड में कांपते हुए लकड़ियां इकट्ठे करने निकला। कीर्ति चलती हुई कांता नाम की एक औरत के घर के दरवाजे पर गई। नाम से तो वो औरत झगड़ालू स्वभाव की लगती है, पर कांता झगड़ालू नहीं थी, बहुत अच्छे स्वभाव की थी। जब भी कोई समस्या लिए उसका दरवाजा खटखटाता तो उससे जितना बन पाता वो उतनी मदद किया करती। दरवाजा खटखटा कर कीर्ति ने उन्हें आवाज दी, मासी जी, मासी जी। आवाज दे देकर थक कर कीर्ति वापस लौटने लगी।
तब उसे अचानक याद आया कि कांता मासी तो गांव चली गई थी। अरे, इस ठंड के कारण मैं सब भूल गई। कांता मासी तो गांव गई है ना? अब क्या करूं? इस ठंड को बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल है। हाथ पैर कांपने लगे हैं। ना जाने दादाजी की हालत कैसी है अब। हे भगवान, ये कैसी कसौटी है। यूं सोचते हुए चल रही कीर्ति को किसी घर के बाहर जलती हुई लाइट दिखाई दी। कीर्ति ने सोचा कि वे लोग जाग गए होंगे, इसलिए उनके घर के पास गई। आंगन में पानी छिड़कती हुई मंगा दिखाई दी। आ, ये मंगा मासी का घर है। बाप रे, सुबह सुबह शेर के मुंह में उंगली करने जैसी बात हो जाएगी। अगर अब जाकर मैं कहूंगी कि दादाजी को बहुत ठंड लग रही है, कोई रजाई हो तो दे दो, तो बस मेरे हाथ पैर तोड़कर अपने चूल्हे में जलाकर हाथ सेक लेगी। नहीं ना बाबा ना। ऐसा सोचकर कीर्ति वहां से निकलकर आगे बढ़ी। लकड़ियां इकट्ठे करने गया हुआ बालू ठंड के कारण ऐसे कांप रहा था मानो कोई करंट शॉक लगा हो। इतनी बर्फ पड़ रही है, इस बर्फ में तो लकड़ियां भी बर्फ की लकड़ियां बन गई होंगी। ऐसे में उन्हें ढूंढना बहुत मुश्किल होगा। अगर बड़ी मुश्किल से मैं लकड़ियां इकट्ठे कर भी लूं और ले जाऊं तो भी वो गीले होने के कारण जल्दी जलेंगी नहीं। यही बात मैं दीदी को भी बताऊंगा। ये सोचकर बालू जल बिन मछली की तरह कांपते हुए जंगल से निकलकर घर की ओर चल पड़ा। पानी छिड़क रही मंगा ने वहां से गुजर रही कीर्ति को देखा और उसे पहचान गई।
ये क्या, इतनी सुबह सुबह ठंड में ऐसे ये लड़की गांव भर में क्यों घूम रही है?
ऐसा मन ही मन सोचकर उसने कीर्ति को आवाज दी।
अरे ओ कीर्ति, यहाँ आना एक बार।
उसकी आवाज सुनते ही कीर्ति रुक गई। मंगा के बुलाने पर वो उसे मना नहीं कर सकती थी और ना चाहते हुए भी उसके पास गई।
अभी सवेरा नहीं हुआ और वो भी इतनी ठंड में, जहां मैं इतनी मोटी चमड़ी की होने पर भी इस ठंड को बर्दाश्त नहीं कर पा रही।
आपकी चमड़ी मोटी है इसलिए आप बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हो।
अच्छा, तो पतली चमड़ी वाली तुम कर रही हो बर्दाश्त।
मासी जी बताइए ना किस लिए रोका है, मुझे बहुत काम है।
इतनी ठंड में जहां लोग भी उठे नहीं और मुर्गे ने भी बांग नहीं दी, ऐसे में तुम्हें क्या काम पड़ गया?
आपकी कसम खाकर कहती हूँ मासी जी, हमारे दादाजी की तबीयत ठीक नहीं। हमारे पास रही फटी पुरानी चादर उनको ठंड से नहीं रोक पा रही है। मैं कांता मासी के पास रजाई मांगने गई थी, पर लगता है मासी घर पर नहीं है, इसलिए अभी मैं वापस घर जा रही थी। उनके पास रहकर उन्हें दिलासा देना चाहती हूँ।
अगर तुम मेरा कहना मानोगी तो मैं तुम्हें एक रजाई दूंगी।
आप पहले मुझे रजाई दे दीजिए, मैं दादाजी को देकर जल्दी वापस लौटती हूँ, तब आप जो भी कहोगे मैं करूँगी। कीर्ति की बात सुनकर मंगा कुछ सोच में पड़ गई।
मैंने तो सोचा था इससे पानी भरवा कर वापस भेज दूंगी, पर अब घर का सारा काम करवाकर थोड़ा सा खाना दे दूंगी, शाम तक कुत्ते की तरह मेरे पास पड़ी रहेगी।
ऐसा मन ही मन सोचकर वो भीतर गई। एक फटी पुरानी रजाई लेकर बाहर आई और कीर्ति के हाथ दे दिया। कीर्ति ने हाथ जोड़े और रजाई लिए अपने घर पहुंची। रामनाथ दादाजी ठंड से कांप रहे थे। दादाजी को उसने रजाई ओढ़ दी। तभी बालू वहां पर आया तो कीर्ति ने उसे मंगा की सारी बात बताई और वहां से मंगा के घर के लिए निकली। ये देखकर
जैसे भेड़ एक कसाई पर भरोसा कर चलता है, इसने मुझ पर भरोसा कर लिया। <laughs>